बीब्रुगड एक्स्प्रेस गॉंडा गोरखपुर रेलवे लाइन के बीच दोड रही थी तभी अचानक चार से पांच डब्बे ट्रेन की पटरी से नीची उतर गए मौके पर अफरा तफरी मच गई लोगों की चीखे चिलाने की अवाज याने लगी जहां हादसा हुआ उससे कुछ ही दूर ट्राक पर काम चल रहा था वहाँ से गुजरने वाली ट्रेनों को कौशन दिया गया बीबुगर्ट एक्सप्रेस भी वहाँ से 634 किलोमीटर पर कौशन लेकर निकली थी और रफ्तार पकड़ते ही पटरी से उतर गई ट्रेन हादसे की बड़ी वज़ा क्या हो सकती है आईए आपको ये बता देते हैं रेलवे बोर्ड के एक्स मेंबर प्रदीप कुमार कहते हैं कि कभी कबार इंजन पर लगी मोटर नीचे गिरने से दुरघटनाए हो सकती है जिससे ट्रेन की पटरी से उतरने की आशंका रहती है हाला कि ऐसे मामले सामान्य तौर पर नहीं देखे जाते बीब्रुगड एक्स्प्रेस के मामले में लोको पाइलेट ने धमा के जैसी आवास सुनी थी हाला कि स्थानिय पुलिस ने जब शुरुआती जाच की तो आसपास कोई भी विस्वोटक जैसी चीज नहीं मिली इसलिए मोटर गिरने की आश्रंकास से भी इंकार नहीं किया जा सकता एक्सपर्ट मानते हैं कि जहां पर हादसा हुआ है वहां पर ट्रैक के आसपास पानी भरा है कई बार पानी भरने की वज़े से किसी पॉइंट पर ट्रैक कमजोर हो सकता है रेलवे मैनुवल के अनुसार जब कहीं 20 से 30 किलोमीटर पर ट्रैक पर पानी भरा मिले तो एक रेलवे करमी पाइलिटिंग करते हुए ट्रेन के आगे चलता है और ट्रैक सेफ होने के बाद ही ट्रेन वहां से निकलती है फिलहाल पूरा मामला तो सामने नहीं आ पाया है रेलवे ने CRH जाच के आदेश दिये हैं बता दे ये हादसा मोतिकंज और जिलाही रेलवे स्टेशन के बीच हुआ ट्रेन आक्सिडेंट में तीन लोगों की मौत और तीस लोगों की घायल होने की खबर सामने आई है मौके पर पहुँचकर सांसत कीर्ती वर्धन सिंग ने क्या कहा आईए आपको सुनाते हैं यहाँ पर जितने घायल अवस्ता में लोग हैं उनको मनकापूर CHC और गोंडा भीजा जा चुका है बाकि जो यातरी हैं उनको सडक टक में रोड तक ले आने का हम लोग भी प्रवंद कर रहा हुँ और वहाँ में रोड से उनको बस लगवा दिगई है जिससे वो मनकापूर रेलवे PA तो यहांसे यह जो यात्री आगे जा रहे ते गोरखपूर जा रहे तो जो आ पने करके उनको अपने अपनी जगा पे पहुंचाए जाएगा इस बीच रेल्वे ने कई हेल्प लाइन नंबर भी जारी किये आईए एक नजर इस पर डालते हैं डीब्रुगर ट्रेन हाथसे के बीच इस लाइन पर चलने वाली कई ट्रेनों के रूट बदले गए हैं कटिहार अमरित्सर एक्सप्रेस का रास्ता बदल कर मनकापूर अयोध्या बारा बंकी के रास्ते रवाना किया गया साथ ही गुहाटी शुरी माता वैश्नुदेवी कट्रा एक्सप्रेस को भी मनकापूर अयोध्या और बारा बंकी के रास्ते चलाया जा रहा है